वैन के थाप द्वारा लिखा गया पुस्तक Hindi audio super trader book. पाठ 36 सेटअप उतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना आपको लगता है कि मैंने अपने करियर की शुरुआत में एक ट्रेडिंग कोच के रूप में देखा था कि जब लोग एक ट्रेडिंग सिस्टम के बारे में बात करते थे तो वे वास्तव में एक सिस्टम के सेटअप के बारे में बात कर रहे थे। एक पूर्ण व्यापार प्रणाली के लिए जो आवश्यक है, उसका एक बहुत छोटा हिस्सा सेटअप है। फिर भी लोग अभी भी दावा करते हैं कि उनकी स्थापना की शर्तें उनके सिस्टम हैं। आइए सबसे प्रसिद्ध प्रणालियों में से एक को देखें। विलियम ओ नील की C A N S L I M प्रणाली। C A N S L I M क्या है? यह ओ नील के सेटअप के लिए एक संक्षिप्त शब्द है। वर्तमान तिमाही आय, वार्षिक आय में वृद्धि, नया उत्पाद, नया प्रबंधन, आपूर्ति और मांग, नेता या पिछड़ा हुआ, संस्थागत प्रायोजन और बाजार दिशा। जब लोग C A N S L I M के बारे में बात करते हैं तो वे ज़्यादातर इस बात पर चर्चा करते हैं कि प्रत्येक अक्षर का क्या अर्थ है, कुछ विस्तार से। हालाँकि, मेरी राय में C A N S L I M setup उस प्रणाली को सफल या असफल बनाने का सबसे कम महत्वपूर्ण पहलू है। निम्नलिखित कुछ सेटअपों की संक्षिप्त चर्चा है जिन पर आप विचार कर सकते हैं। विफल परीक्षण सेटअप। ये सेटअप तब होते हैं जब बाजार किसी क्षेत्र का परीक्षण करना चाहता है। उदाहरण के लिए, कछुए 20 दिन के ब्रेकआउट का व्यापार करते थे और इसलिए 20 दिवसीय उच्च को एक परीक्षण क्षेत्र माना जाता है और इसे जारी रखने में विफलता को विफल परीक्षण सेटअप कहा जा सकता है। क्लाइमैक्स रिवर्सल सेटअप। यहाँ कीमत परवलयिक एक नई ऊंचाई पर जाती है और फिर गिर जाती है। ये सेटअप अक्सर विपरीत दिशा में बड़े कदमों की शुरुआत होते हैं। रिट्रेसमेंट सेटअप अक्सर ट्रेंड फॉलोअर्स द्वारा उपयोग किया जाता है। यहाँ बाजार को एक स्पष्ट प्रवृत्ति, सेटअप का पहला भाग के रूप में पहचाना जाता है। फिर यह उलट जाता है, सेटअप का दूसरा भाग, और फिर प्रवृत्ति जारी रहती है। समय सेटअप। यह तब होता है जब आप सोचते हैं कि कुछ ब्रह्मांड के लिए रहस्यमय आदेश, अवधारणा के परिणामस्वरूप किसी विशेष अवधि में कुछ चाल चल रही है। यदि आपके पास इनमें से कोई एक है, तो जिस समय पर सेटअप होने वाला है वो अनुक्रम सेटअप में मूल्य डेटा हो सकता है। मैंने ऊपर दिए गए रिट्रेसमेंट सेटअप के विवरण में इसका एक उदाहरण दिया, लेकिन कई अलग-अलग प्रकार हैं। मौलिक डेटा सेटअप। उदाहरण के लिए, एक विश्लेषक यह निष्कर्ष निकाल सकता है कि किसी वस्तु की मांग में कमी है।
मांग का मतलब आमतौर पर कीमत में वृद्धि की संभावना है, और इसलिए यह निर्णय की मांग बढ़ रही है, एक सेटअप माना जा सकता है। वॉल्यूम डेटा सेटअप, उदाहरण के लिए, आर्म्स इंडेक्स, जिसमें वॉल्यूम डेटा शामिल है, को एक सेटअप माना जा सकता है। घटक डेटा सेटअप, यदि आप 500 जैसे किसी इंडेक्स का व्यापार कर रहे हैं तो आपको महत्वपूर्ण जानकारी मिल सकती है जो कुछ व्यक्तिगत स्टॉक क्या कर रही है। यह देखकर एक चाल का सुझाव देती है। यह घटक डेटा का सिर्फ़ एक उदाहरण है। अस्थिरता सेटअप, जब उतार चढ़ाव बड़े पैमाने पर सिकुड़ता है तो यह अक्सर एक वसंत की तुलना में होता है जो एनकॉइल की प्रतीक्षा करता है और इस प्रकार इसे एक सेटअप माना जा सकता है। बिज़नेस फंडामेंटल सेटअप, मूल्य निवेशकों के पास यह निर्धारित करने के लिए अलग अलग तरीके होते हैं कि स्टॉक का मूल्यांकन कब किया जाता है, और यह आमतौर पर उनके लिए खरीदने के लिए एक सेटअप है। वॉरेन बफे के पास कई बिज़नेस फंडामेंटल हैं जिन्हें वह खरीदने से पहले प्रत्येक स्टॉक के बारे में समीक्षा करते हैं। ये सभी ऐसे उदाहरण हैं जिन्हें व्यावसायिक मूलभूत व्यवस्थाएँ कहा जा सकता है। व्यवस्था पर विचार किया। बाज़ार में प्रवेश करना टॉम बसो और मैं एक सिस्टम वर्कशॉप दे रहे थे। लेकिन हम मनोविज्ञान, निकास और स्थिति के आकार के महत्व पर ज़ोर दे रहे थे। कार्यशाला में किसी ने कहा, मुझे लगता है कि आप सिर्फ़ एक यादृच्छिक प्रविष्टि के साथ पैसा कमा सकते हैं। टॉम ने कहा कि उन्होंने इसके बारे में नहीं सोचा था, लेकिन उन्होंने घर जाकर अपने निकास और उनकी स्थिति का परीक्षण एक यादृच्छिक प्रवेश प्रणाली के साथ किया, और निश्चित रूप से पर्याप्त। इसने पैसा कमाया। मैं इस विचार से प्रभावित हुआ और मैंने इसे अपने लिए साबित करने का फैसला किया। मैंने एक ऐसी प्रणाली तैयार की है जो 10 साल की अवधि में 10 वस्तुओं का व्यापार करती है। यह बाज़ार में हमेशा सभी 10 पोजीशन पर था। जब यह बाहर निकला तो इसे सिक्का फ्लिप के आधार पर लंबे या छोटे को फिर से दर्ज करने की आवश्यकता थी। मेरा निकास पिछले 20 दिनों की औसत वास्तविक सीमा का तीन गुना था। और मैंने प्रति स्थिति अपने मिलियन डॉलर खाते का एक प्रतिशत जोखिम उठाया। बाज़ार में हमेशा 10 फ्यूचर पोजीशन में रहने के लिए एक मिलियन डॉलर के खाते की आवश्यकता होती है। मैंने प्रत्येक स्थिति के लिए फिसलन और कमीशन के लिए 100 डॉलर में भी जोड़ा, और इसलिए मुझे भारी मात्रा में लागत और यादृच्छिक प्रविष्टि को दूर करना पड़ा।
यादृच्छिक प्रविष्टि के साथ, आप अपने विशेष किनारे के किसी भी लाभ को छोड़ रहे हैं। पैसा कमाने का एक ही तरीका है कि आप कभी कभार एक मज़बूत प्रवृत्ति पकड़ें और सुनिश्चित करें कि आपके नुकसान बहुत बड़े नहीं हैं और आप उचित स्थिति आकार का अभ्यास करते हैं। मेरे परिणाम टॉम बसो के साथ सहमत हुए। इस पद्धति ने लगातार पैसा कमाया। इसने बहुत पैसा नहीं कमाया और आपको कुछ खराब गिरावटों से गुजरना पड़ा, लेकिन दस वर्षों में इसने पैसा कमाया। लोग प्रवेश को लेकर हंगामा क्यों करते हैं? मैंने सेटअप के बारे में बात करते हुए इस पर बात की। लोगों को यह सोचने के लिए ब्रेन वॉश किया जाता है कि निवेश या ट्रेडिंग की सफलता सही स्टॉक चुनने के बारे में है। यह मैं आपको 16 साल की उम्र में खरीदे गए पहले स्टॉक के बारे में बताता हूँ। फॉर्चून पत्रिका द्वारा वर्ष की 1961 की समीक्षा के अनुसार, मुझे वो स्टॉक मिला, जिसमें पिछले वर्ष सबसे अधिक प्रति शेयर आय वृद्धि थी। इस प्रकार, मेरे निर्णय में कुछ शोध शामिल थे लेकिन कोई विशेष प्रविष्टि नहीं थी। एक बार जब मैंने इसे खोज लिया तो मैंने 800 डॉलर के लिए 100 शेयर खरीदे। वो मेरी एंट्री थी। फिर मैंने देखा कि यह 20 डॉलर प्रति शेयर तक जाता है और फिर वापस नीचे जाता है। अंततः, यह शून्य हो गया। मेरी समझ यह है कि बहुत से लोग इस तरह के अनुभव से गुजरते हैं। आप कह सकते हैं कि मैंने गलत स्टॉक खरीदा। मैं माइक्रोसॉफ्ट या बर्कशायर हैथवे को उनकी शैशवावस्था में खरीद सकता था और अपने 800 डॉलर के साथ एक भाग्य बना सकता था। हालाँकि, इस तरह के प्रत्येक स्टॉक के लिए एक हज़ार हैं जो अंततः गायब हो जाते हैं, जिनमें कई फॉर्चून 500 कंपनियाँ भी शामिल हैं। मैंने मूल रूप से हर महत्वपूर्ण नियम को नज़रअंदाज कर दिया था कि अब मैं लोगों को सिर्फ़ इसलिए सिखाता हूँ क्योंकि मुझे लगा कि सफल होने के लिए आपको बस सही स्टॉक चुनना होगा। मेरे पास 25 प्रतिशत पिछला स्टॉप हो सकता था। उस स्थिति में मेरा प्रारंभिक जोखिम 200 डॉलर 25 प्रतिशत की गिरावट होता। जब स्टॉक 20 डॉलर तक पहुँच गया तो 25 प्रतिशत ट्रेलिंग स्टॉप ने मुझे 15 डॉलर में बेच दिया होगा। मैं तीन, पाँच आर लाभ के लिए 700 डॉलर कमाता। मैंने गलत स्टॉक नहीं चुना। मुझे पैसे कमाने के नियम समझ में नहीं आए। मैं उस कथन को दोहराता हूँ। सफलता सही स्टॉक चुनने के बारे में नहीं है। मूल 30 डॉव जोन्स इंडस्ट्रियल्स में से केवल एक 2009 में रह गया। General electric.
अधिकांश को सूचकांक से हटा दिया गया, दिवालिया हो गया, या किसी अन्य कंपनी द्वारा अवशोषित कर लिया गया। यह अंततः ज़्यादातर कंपनियों के साथ होता है। सही स्टॉक चुनना और मरते दम तक उसे पकड़ना कोई जादू नहीं है। लेकिन आज बहुत से लोगों में इस तरह का पूर्वाग्रह होता है। वे सही स्टॉक चुनना चाहते हैं और यह पता लगाना चाहते हैं कि इसे कैसे और कब खरीदना है। आप में से उन लोगों के लिए जो वित्तीय स्वतंत्रता के लिए व्यापार के दूसरे संस्करण के अध्याय नौ में प्रवेश के बारे में जानने के लिए आवश्यक सब कुछ है। मैं channel breakout, moving average, pattern recognition, prediction, volatility breakouts, oscillators और बहुत कुछ पर चर्चा करता हूं क्योंकि इतने सारे अलग अलग एंट्री सिग्नल वर्षों में विकसित किए गए हैं। कुंजी यह सुनिश्चित करना है कि आपको नहीं लगता कि यह आपके व्यापार का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है, क्योंकि ऐसा नहीं है। जैसा कि हमने पहले ही साबित कर दिया है, आप रैंडम एंट्री के साथ मनी ट्रेडिंग कर सकते हैं। सफलता का सूत्र जब तक कि आप बहुत बहुत भाग्यशाली न हो।